नमस्कार दोस्तों, रट लो यही पर्सन हर बार आते हैं। मतलब बात हम कर रहे हैं गणित की शिक्षण विधियों की दोस्तों। टॉप 45 महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं और हर एक प्रश्न आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट यहां पर रहने वाला है दोस्तों। तो अगर आप गणित यानी विज्ञान गणित से तैयारी कर रहे हैं रीट एग्जाम की, तो ये प्रश्न आप देखना ना भूले। सभी 45 प्रश्न देख लें और अपने मित्रों के पास शेयर जरूर कर दे दोस्तों। वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। आपकी स्क्रीन पर रहा ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर एक क्या कह रहा है मित्रों, शिक्षक को विषयों का ज्ञान होना चाहिए। गणित विषयों का, विज्ञान विषयों का, गणित एवं विज्ञान विषयों का या स्वयं के विषय के अतिरिक्त अन्य विषयों की सामान्य जानकारी का। एक शिक्षक है ना, उसको स्वयं के विषय के अतिरिक्त अन्य विषयों की सामान्य जानकारी होनी चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है, संगीत मानव के अचेतन मन का अंकगणित की संख्याओं से संबंधित एक आधुनिक गुप्त व्यायाम है। यह कथन है किसका है? आर्किमिडीज, होगबेन, लेबिनितीज या सिम्पसन। संगीत मानव के अवचेतन मन का अंकगणित की संख्याओं से संबंधित एक आधुनिक गुप्त व्यायाम है। यह कथन किसका है? लेबिनितज का है दोस्तों। ऑप्शन तीन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तीन, गणित सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण है, किस गणितज्ञ का कथन है? गणित सभ्यता व संस्कृति का दर्पण है, ऐसा किसने कहा था? होगवेन ने कहा था। किसने कहा था? होगमैन ने दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार में चलिए, रो, रोजर बेकन के अनुसार गणित, रोजर बेकन के अनुसार गणित क्या है मित्रों? सभी विज्ञानों का सिंह द्वार तथा कुंजी है दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है ये आपके लिए। क्वेश्चन नंबर पांच की ओर चलिए, दैनिक प्रयोग में कुशलता हेतु आवश्यक है कि गणित रिक्त स्थान किया जाए। दैनिक प्रयोग में कुशलता हेतु आवश्यक है कि गणित का मौखिक अभ्यास किया जाए। क्या किया जाए? मौखिक अभ्यास। क्वेश्चन नंबर छह की ओर चलिए, रेखा गणित व तर्कशास्त्र में संबंध है। रेखा गणित व तर्कशास्त्र में संबंध है कल्पना, यथार्थ, दूर, निकटता का। रेखा गणित व तर्कशास्त्र में निकटता का संबंध है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सात में चलिए, गणित के अधिकांश परतें जटिल माने जाते हैं। गणित के अधिकांश अमूर्त परतें क्या माने जाते हैं? जटिल माने जाते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आठ में चलिए, गणित की विभिन्न शाखाओं का एक दूसरे के साथ संबंध कहलाता है।
गणित का विभिन्न, गणित की विभिन्न शाखाओं का एक दूसरे के साथ संबंध क्या कहलाता है? तार्किक सहसंबंध। तार्किक सहसंबंध कहलाता है। क्वेश्चन नंबर नौ की ओर चलिए। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार गणित की शिक्षा के लिए दृष्टिकोण अपनाया जाए। कैसा? राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अनुसार गणित की शिक्षा के लिए मल्टीमीडिया दृष्टिकोण अपनाया जाए। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, गणित को कहा गया है क्या? विज्ञान का द्वार। गणित को विज्ञान का द्वार कहा गया है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, वोगवेन के अनुसार गणित सभ्यता का दर्पण है। ये गणित के किस मूल्य से संबंधित है? गणित सभ्यता का, तो सभ्यता से रिलेटेड है, मतलब सांस्कृतिक मूल्य का संबंधित है ये, सांस्कृतिक मूल्य से संबंधित। क्वेश्चन नंबर बारह में चलिए, किसने कहा कि गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं? किसने कहा कि गणित वह विज्ञान है जिसमें आवश्यक निष्कर्ष निकाले जाते हैं? किसने कहा था ये? बेंजामिन पियर्स ने। बेंजामिन पियर्स ने कहा था ये। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, विभिन्न विषयों के अंतर्निहित सहसंबंध पाया जाता है। विभिन्न विषयों में अंतर्निहित सहसंबंध पाया जाता है जिसे पता लगता है क्या? ज्ञान अखंड है। ज्ञान अखंड है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं। गणित के नियम और निष्कर्ष होते हैं दोस्तों, सार्वभौमिक और वस्तुनिष्ठ, उक्त दोनों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, शिक्षण के समय शिक्षक की भूमिका होती है। शिक्षण के समय शिक्षक की भूमिका एक मित्र की, एक दार्शनिक की, एक पथ प्रदर्शक के रूप में, इन तीनों के रूप में, मित्र, दार्शनिक और पथ प्रदर्शक के रूप में, उक्त तीनों के रूप में। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, गणित विज्ञान का सिंह द्वार व कुंजी है, कथन किसका है? किसका है मित्रों बता दीजिए। रोजर बेकन का। किसका है ये कथन? रोजर बेकन का है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, गणित को किस प्रक्रिया का सार माना जाता है? गणित को किस प्रक्रिया का सार माना जाता है? आगमन निगमन प्रणाली का गणित को सार माना जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, गणित के अधिकांशतः प्रत्युह को जटिल माने जाने का कारण। गणित के अधिकांश प्रत्युह को जटिल माना जाता है अमूर्त प्रत्युह को। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, व्यवहारिक गणित का उदाहरण है।
व्यवहारिक गणित का उदाहरण देखना है यहां पर आपको। व्यवहारिक गणित का उदाहरण कौन सा है दोस्तों? देखिए यहां पे बैंक संबंधी कार्यों की जानकारी करना, यह व्यवहारिक गणित का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, जब किसी विद्यार्थी की उत्तर पुस्तिका का बार बार जांचने पर भी उसके मूल्यांकन में अंतर न आए तो उस परीक्षा को कहा जाता है विश्वसनीय परीक्षा, यानी विश्वसनीयता गुण होता है यह परीक्षा का। क्वेश्चन नंबर अठारह, जब किसी प्रश्न का उत्तर प्रत्येक बालक द्वारा सही दे दिया जाता है तो वह प्रश्न क्या नहीं होता? विभेदकारी नहीं है, वह प्रश्न विभेदकारी नहीं है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में चलिए, किस परीक्षा द्वारा बालक तीव्र तथा शीघ्र समझने वाला बनता है? किस परीक्षा के द्वारा बालक तीव्र तथा शीघ्र समझने वाला बनता है दोस्तों? कौन सी परीक्षा? लिखित, प्रायोगिक, मौखिक या मानसिक कार्य? मानसिक कार्य देखकर जो परीक्षा ली जाए। क्वेश्चन नंबर बीस है, विभेदकारी परीक्षा अंतर करती है सामान्य बालकों में, कमजोर बालकों में, प्रतिभावान बालकों में विभेदकारी परीक्षा अंतर करती है, उक्त सभी में। ऑप्शन चार आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, शैक्षिक प्रक्रिया के प्रमुख तीन अंग। शैक्षिक प्रक्रिया के प्रमुख तीन अंग कौन कौन से हैं? उद्देश्य, उद्देश्य अध्यापन परिस्थितियां और शिक्षार्थी। शैक्षिक प्रक्रिया के प्रमुख तीन अंग, चौथा ऑप्शन यहां पे आपका सही रहेगा दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर। मूल्यांकन हेतु अपनाई जा सकने वाली प्रविधि या तकनीक है कौन सी है? पड़ताल सूची व प्रश्नावली, निरीक्षण व साक्षात्कार, संचित अभिलेख व सामयिक जांच। उक्त सभी है यहाँ पे। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस, प्रायोगिक मूल्यांकन द्वारा मुख्यतया जिस उद्देश्य की पूर्ति होती है वह है। प्रायोगिक मूल्यांकन के द्वारा किस उद्देश्य की प्राप्ति होती है? पूर्ति होती है, प्राप्ति क्या? अवबोध, ज्ञान, अभिरुचि, कौशल। कौशल की दोस्तों, किसकी? कौशल की दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौबीस में चलिए, किस गुण के कारण परीक्षा में शुद्धता रहती है? विभेदकारिता, वस्तुनिष्ठता, वेदता या विश्वसनीयता। शुद्धता रहती है वेदता के कारण। किसके कारण? वेदता के कारण। अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए ये, एग्जाम की दृष्टि से दोस्तों, एग्जाम में बन सकता है ये क्वेश्चन आपके लिए। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर हम चलते हैं तो हमारा क्वेश्चन आता है, नैदानिक परख में मालूम किया जा सकता है। नैदानिक परख के अंदर मालूम किया जा सकता है क्या? छात्रों के लिए कठिनाई के क्षेत्र व उनके द्वारा की जा सकने वाली विशेष प्रकार की त्रुटियां। नैदानिक परख में इनका बारे में जानकारी मालूम किया जा सकता है। एक नंबर के ऑप्शन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 26 है, निदानात्मक परीक्षण के द्वारा निदानात्मक परीक्षण के द्वारा सभी प्रकार के विद्यार्थियों की गलतियों व कमजोरियों का ज्ञान होता है। निदानात्मक परीक्षण के द्वारा सभी प्रकार के विद्यार्थियों की गलतियों व कमजोरियों का ज्ञान होता है दोस्तों। ऑप्शन तीन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निदानात्मक परीक्षण के पश्चात मंदबुद्धि विद्यार्थी हेतु क्या आवश्यक होता है? क्या आवश्यक होता है? उपचारात्मक शिक्षण व्यवस्था। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, गणित में नैदानिक परीक्षण का उद्देश्य होता है, क्या होता है? गणित के अंदर जो नैदानिक परीक्षण है इसका क्या उद्देश्य होता है? बालकों द्वारा की गई गलती व कमजोरियों का ज्ञान या पता लगाना दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, उपलब्धि परीक्षण में प्रश्नों का चयन किया जाता है। जो उपलब्धि परीक्षण होता है ना, इसमें प्रश्नों का चयन संपूर्ण पाठ्यक्रम से किया जाता है। कहां से? संपूर्ण पाठ्यक्रम से। क्वेश्चन नंबर तीस है, अच्छा शिक्षण होता है कौन सा? अच्छा शिक्षण वह होता है जिसमें निदानात्मक तथा उपचारात्मक परीक्षण शामिल हो। निदानात्मक तथा उपचारात्मक रूप से हो दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इकतीस, अच्छा क्वेश्चन आया ये आपके लिए। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर इकतीस है जो आपका, आराम से देखिए। कहना क्या है, एक छात्र पढ़ लिख कर अपने परिवार, एक छात्र है जो पढ़ लिख कर अपने परिवार, गांव व शहर के लोगों की गणना संबंधी समस्याओं को दूर करता है तथा मौखिक रूप से व्यवहारिक गणित में ब्याज, लाभ, हानि तथा हिसाब किताब लगा लेता है तथा दूसरों को सिखाता है। तो गणित की यह अवधारणा है, कौन सी है ये? कौन सी गणित है ये? पारिवारिक, सामुदायिक, बीजगणितीय या अंकेषण? यह सामुदायिक गणित है। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, गणित शिक्षण की निम्न में से कौन सी समस्या छात्र से संबंधित नहीं है? विषय विषयगत रुचि का अभाव, छात्र से संबंधित पूछा है ना, विषयगत रुचि का अभाव ये नहीं। दोषपूर्ण हस्तलेख एवं रचना संबंधी समस्या, स्मरण शक्ति का कमजोर होना, व्यक्तिगत ध्यान न देना। छात्र संबंधी, छात्र से संबंधित ये नहीं है, व्यक्तिगत ध्यान न देना। ऑप्शन चार सही रहेगा यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर तैतीस, छात्रों को कलम ठीक ढंग से पकड़ना सिखाना, इससे उनकी किन अशुद्धियों को दूर किया जा सकता है? छात्र कलम को ठीक पकड़ते हैं तो कौन सी अशुद्धियां? लेखन संबंधी अशुद्धियों को दूर किया जा सकता है, लेखन संबंधी अशुद्धियों को। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, गणित पढ़ाते समय आपकी कक्षा में एक छात्र प्राय बैठकर चित्र बनाता है तो आप क्या करेंगे? आप गणित पढ़ा रहे हैं, एक छात्र बैठकर चित्र बना रहा है तो आप क्या करेंगे?
उसकी कला प्रतिभा की प्रशंसा कर गणित के अध्ययन में मन लगाने के लिए उसे प्रेरित करेंगे। ऑप्शन तीन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में चलिए। गणित शिक्षण में एक त्रिभुज के अंदर अनेक त्रिभुज बनाकर त्रिभुजों की संख्या ज्ञात करना गणित शिक्षण के किस उद्देश्य को पूरा करता है? रीजनिंग में आता ना ऐसा क्वेश्चन हमारे, इस प्रकार दे दिया जाता है हमें, ये दे दिया, फिर इसके अंदर ऐसे बना दिया जाता है और पूछा जाता है कि इसमें त्रिभुज कितने हैं बताइए। तो बता दीजिए, तर्क शक्ति का विकास, एक नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की समस्या नहीं है। संसाधनों का अभाव, शिक्षार्थी की रुचि, व्यवहारिक उपयोगिता का अभाव। प्राथमिक और उच्च मार-, उच्च प्राथमिक स्तर पर गणित शिक्षण की समस्या यही नहीं है, व्यवहारिक उपयोगिता का अभाव। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, एक परीक्षण द्वारा ज्ञात हुआ कि विद्यालय में अधिकांश छात्र गुणनफल संक्रिया में प्रवीण नहीं है। यह परीक्षण होगा कैसा? निष्पत्ति, नैदानिक, सामाजिक या अर्धवार्षिक? नैदानिक परीक्षण होगा। ये कैसा होगा? नैदानिक परीक्षण। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, गणित की कक्षा में प्राय कहीं बालक बार बार गणित विषयी पाठों को समझाने पर भी नहीं समझ पाते हैं, इसका कारण क्या हो सकता है? क्या कारण हो सकता है बता दीजिए मित्रों। घरेलू कारण व वातावरण का प्रभाव हो सकता है, व्यक्तिगत कारण हो सकता है, शिक्षक द्वारा प्रयुक्त शिक्षण विधि छात्रों के स्तर के अनुकूल न हो, यह भी कारण हो सकता है, उपयुक्त सभी कारण हो सकते हैं। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, गणित शिक्षण के कालांश में, गणित शिक्षण के कालांश में आपके छात्र विद्यालय से भाग जाते हैं वह सिनेमा देखते हैं। जब आपको इसका पता चलता है तो शिक्षक होने के नाते आप कौन सा कदम उठाएंगे? क्या करेंगे आप? छात्रों को बुलाकर समझाएंगे तथा उनके शिक्षण को प्रभावी व रोचक बनाएंगे। ऑप्शन तीन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, एक सामान्य, एक सामान्य जोड़ बाकी कर लेता है, एक सामान्य बालक जोड़ बाकी कर लेता है परंतु भिन्न के जोड़ बाकी नहीं कर पाता एक बालक, उसके लिए क्या उपचारात्मक शिक्षण दिया जाना चाहिए बता दीजिए। क्या दिया जाना चाहिए? लघुत्तम समापवर्त्य के माध्यम से बिनु के जोड़ बाकी का अभ्यास। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, गणित शिक्षण में अधिगम की कठिनाइयों का पता लगाने पता लगाने के लिए जो नैदानिक परीक्षण आयोजित किया जाता है उसमें प्रश्नों का चयन का आधार होना चाहिए। निर्धारित पाठ्यक्रम, कक्षा का स्थिर विशिष्ट क्षेत्र या उपरोक्त सभी। क्या होना चाहिए? विशिष्ट क्षेत्र होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है आपका, छोटी कक्षाओं में गणित शिक्षण को सहज बनाने के लिए निम्न में से कौन सी विधि उपयुक्त है? छोटी कक्षाओं के लिए कौन सी है? निगमन, खेल मनोरंजन विधि। कौन सी है? खेल मनोरंजन विधि दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, समस्या समाधान विधि के जनक, समस्या समाधान विधि के जनक कौन है मित्रों? सुकरात व सेंट थॉमस। सुकरात व सेंट थॉमस दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, कोई बालक गणित की संक्रियाओं, गणित के खेलों, गणित के शिक्षकों आदि के प्रति सकारात्मक सोच रखता है, इससे गणित शिक्षण का कौन सा उद्देश्य पूरा होता है? ज्ञानात्मक, अवबोधात्मक, अभिवर्त्यात्मक या कौशलात्मक? कौन सा कौशल, कौन सा उद्देश्य? अभिवर्त्यात्मक उद्देश्य पूरा होता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, गणित शिक्षण के दौरान अधिकांश छात्रों द्वारा त्रुटि किए जाने पर लिखित कार्य के संशोधन हेतु उपयुक्त शिक्षण होगा। गणित शिक्षण के दौरान अधिकांश छात्रों के द्वारा त्रुटि की जाती है तो लिखित कार्य के संशोधन हेतु कौन सा उपयुक्त शिक्षण होगा दोस्तों? सामूहिक रूप से, सामूहिक रूप से शिक्षण। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, किसका प्रशिक्षण बालक की मानसिक शक्तियों को विकसित करने में सहायता प्रदान करता है? गणित का प्रशिक्षण। गणित का प्रशिक्षण बालक की मानसिक शक्तियों को विकसित करने में सहायता प्रदान करता है दोस्तों। और ये रहा आपका अंतिम क्वेश्चन, गणित एक ऐसा विषय है जो मानसिक शक्तियों को प्रशिक्षित करने को सुअवसर प्रदान करता है एवं सुसुप्त आत्मा में चेतना और नवीन जागृति उत्पन्न करने का कौशल प्रदान करता है। यह कथन किसका है मित्रों? गणित एक ऐसा विषय है जो मानसिक शक्तियों को प्रशिक्षित करने का सुअवसर प्रदान करता है एवं एक सुसुप्त आत्मा में चेतना और नवीन जागृति उत्पन्न करने का कौशल प्रदान करता है। यह कथन है प्लेटो का। किनका है मित्रों? प्लेटो का कथन है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन दे छियालीस क्वेश्चन, कुल उनपचास क्वेश्चन आए हैं इस क्लास के अंदर, क्योंकि चौदह से सोलह चले और वापस चौदह से सोलह तक आए थे हम, आपने ध्यान नहीं दिया होगा। तो एक बार कमेंट यही चाहता हूं आपसे कि ये क्लास आपको कैसी लगी, कमेंट करके बता दें सभी मित्र जल्दी से। वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी जुड़े हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।